चलो, when a charge particle moving with velocity v, अगर एक चार्ज पार्टिकल है जो v वेलोसिटी से मूव कर रहा है, subjected to magnetic field induction B, the force on it is non zero, this imply that, मतलब एक चार्ज पार्टिकल हमने मैग्नेटिक फील्ड में मूव करा दिया और उस पर फोर्स जीरो भी नहीं है यार, नॉन जीरो फोर्स है, तो हम ऑप्शन चेक करते हैं। अब angle between them is, them मतलब किसके किसके बीच का एंगल भाई, magnetic field and velocity के बीच का जो एंगल है वो डिसाइड करना है, वही तो फोर्स डिसाइड करेगा। मान लो ये जो वेलोसिटी वेक्टर इधर है और मैग्नेटिक फील्ड थीटा डिग्री पर है, तो इन दोनों वेक्टर के बीच अगर थीटा डिग्री है तो इस पे जो फोर्स लगता है वो होता है Q B B sine theta. तो इस पे जो फोर्स लगेगा वो थीटा डिसाइड करेगा, सब कुछ रहते हुए भी फोर्स जीरो हो जाएगा। तो अगर थीटा की वैल्यू जीरो या 180 हो गई तो आप भले कितना भी स्ट्रॉन्ग वेलोसिटी दे दो, कितनी भी तगड़ी मैग्नेटिक फील्ड लगा दो, सब कुछ जीरो हो जाएगा यार। तो वो थीटा डिसाइड करेगा कि फोर्स कितना लगेगा या नहीं लगेगा। तो वही फोर्स की वैल्यू अगर जीरो नहीं है तो इसका क्या मतलब है, ये expression sine theta sine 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 theta की वैल्यू अगर थीटा जीरो हुआ तो इसका मतलब ये हुआ थीटा जीरो हुआ या 180 हुआ, तभी तो जाके फोर्स जीरो होगा। मतलब 180 और जीरो को छोड़ के जितनी भी पॉसिबल वैल्यू है वो सब नॉन जीरो फोर्स देंगे, ठीक है। अगर उस पर चार्ज जीरो नहीं है, वेलोसिटी जीरो नहीं है और मैग्नेटिक फील्ड जीरो नहीं है तो, तो यहाँ से थीटा की value should be less than 180 degree और should be less than zero, zero degree और 180 डिग्री के बीच रहना चाहिए, तभी force is not equal to zero होगा, ठीक है। 180 और जीरो भी नहीं होना चाहिए, मतलब डी ऑप्शन सही है। एंगल बिटवीन देम नेसेसरली 90 गलत है, angle between them any value, any value angle can have any value other than 90, ये गलत है यार, तो ये, ये भी गलत है, ठीक है। तो डी ऑप्शन सही है।